पुराने घरेलून उसके छोड़िये और लीजे नया इजगाट प्लास इसमें है दमदार टबिनाफिन जो पसीने से होने वाली खुजली पर करे चार गुना तेज असर उसके हर देर हैं देर नहीं कुछ ना तेरे बस में है ना दी ना अंत जो आया वो जाएगा कहके सादो संतु कि अ प्रैश्ज कुछ दूने कहने का अ प्राविक शुद्ध आपका शूलिष जो आया वो जाएका तो बगतौं सेंटर फ्रेश चबाईए, जुवान पर लगाम लगाईए दिमाग की बत्ती जलादे, Mentos कीमी में ओचिति, क्पक्रा rings युवान पर लगाम लगाईए जुवान परनी ही 10 Den is in C duel कर दो कर दो कर दो आदी सिमेंट मजबूती घजब की अब आ रहे हो गेट आउट ये है आम जिन्दगी कहां जा रहे हो सिट डाउन ये है मेंटोस जिन्दगी मेंटोस दिमाग की बत्ती जला दे प्राइब की जाईब सेंटब फ्रूट, कैसे जी प्लबलब भाई? मुरचीयर अबूनी थाथ एक दॉक्टर मेरे थात में थाते डॉक्टर तुम हो, या में संस लो ऐसे नही ऐसे SEDAC perfum deals, just SEDAC her सर, वोट इस प्रकाश? सर, वो चुट्टी चाहिया था, सर. चुट्टी? सर, वो हमारी शादी है, सर. हो, हो. लड़की कहां की है? वो आपकी बेटी है, सर. सर. चंग्राइचलेशन्स, प्रकाश, चंग्राइचलेशन्स. वोट अएक्सलेंट जोइस. तुम जानते हो के तानिया, हावड ग्राजुट है. शादी का प्लान क्या है? हमने बैंक से लोन ले लिया है, तो हम सोच रहे थे की सर. जादी कर लेंगे वनो में. शादी सारा मुंबई देखेगा, याद रखेगा, और शादी होगी ब्रेभावन स्टेडियम में. तेनों खानों को नचवाओंगा मैं प्रकाश? हाँ, हनीम्बून होगा, वेनिस, बैरस, एंड लास वेगिस. हाँ, एक काम करो, मेरा प्राइवेट जट लेकर जाना. सर, जट कभी उड़ा है नहीं सर, अमने गाड़ी. प्रकाश, अब ये ड्राइवर गिरी छोड़ दो. कल से तुम मेरी कमपनी के वाइस प्रेजिडन्ट होगे. रियल लाइफ में ऐसा कुछ नहीं होता है. अगर आप चाहें उमीद से ज्यादा, तो ले आएए फाइविन मन बेरियो कूल क्रूज एक कंडिशनर. ये करे कूल, हीट, डिहुमिडिफाइ, प्यॉरिफाइ और डियो ड्राइज. क्रूज, स्टे कूल दिस समर. पाली जिसके लाल लाज, नाम है उसका सूरज लाज. चुटी! मम्मा! बहिया फिर से रेड हो गए! अब क्या होता हूँ? ऐसे ही है सूरज. कुस्से में लाल नहीं, आपका गुला हो जाता है. ये कहानी है गर्म सूरज की. उसकी गर्मी से परेशान उसके अपनों की. ये कहानी है इस गर्म शरीर के थंडे सपनों की. एक कोई से नहीं खेल पाया मेरा बच्चा. बंगल यान पर बैठके धरती पराया है ये एलियन. बाल देखे है इसके? लाल! मासूम सूरज अपनी गर्मी से अंजाना था. आइसक्रिम खाने के लिए दिवाना था. सौफ्टी पकरता तो जल जाती. और दूद की कुलफी पिगल जाती. घर की चीजों मैं भी गर्मी दिखती रही. पेरेंट्स की टेंशन बढ़ती रही. पर भई होसला तो रखना था. भई बच्चा भी तो अपना था. ठंडे को गरम करना. बाल्टी के पानी को बॉल करना. बहन के बालों को स्ट्रेट करना. और कभी-कभी मस्ती में डैर फेस पे कलन के खेत की मुलतानी मिट्टी. हेड पे बच्चन की दुकान का ठंडा तेल. पीट पे शारुक का कूल-कूल पाउडर भी उड़ गया और मुन्ना बरब बीपो का आइडिया भी भाब बन गया. माबाप ने क्या-क्या नहीं किया. मंदिर की घंटी, चर्क में फ लड़की के घर चाय की चुसकी चल रही थी. सुरज मुखी शर्माते होए बजिया तल रही थी. इतने में लड़की के पपा छिलर जी बोले. तो चक्रुवर्ती साहब, रिष्टा पका समझें. हाँ, हाँ, जरूर. पर हम आपको एक बात बताना तो भूली गए. बेटा सुरज मुखी, हरी सबका मुव मिठा कराओ भाई. सुरज मुखी जट से कुलफी ले आए, एक एक करके सबको थमाई. थाइंक यू, थाइंक यू. ले ली जी. बट इस बार सुरज की कुलफी ना पेकर पाई. और ये देख छुटकी चिलाए. ममा, भया ठीक हो रिष्टा पक्का हो गया. सुरज वाकई चंगा हो गया. इस तरह हमारी ठंडी गरम स्टोरी का हैपी एंड हो गया. झाल